क्या इस नोटिफिकेशन के बाद ई कॉमर्स एक्सपोर्ट और ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड होने वाला है कमर्शियल एक्सपोर्ट्स की तरह? क्या ये जो लोग अमेजॉन एफबीए में कर रहे थे, E B A, sorry eBay F B A में भेज रहे थे, ई बी ए शिपिंग के थ्रू, अमेजॉन शिपिंग के थ्रू, जो इन लोगों का इंटीग्रेटेड पार्टनर था फेडेक्स और डी एच एल, क्या इस नोटिफिकेशन के बाद अब ये कॉम्प्लिकेटेड होने वाला है? क्या आपका खर्चा ज़्यादा बढ़ने वाला है? क्या आपको डॉक्यूमेंट ज़्यादा प्रोड्यूस करने पड़ेंगे? अगर आप लोग ईबे में ईबे में शिपिंग करते हैं या अमेजॉन एफबीए में शिपिंग करते हैं तो आप लोगों को रिसेंटली एक नोटिफिकेशन आया होगा डी एच एल की तरफ से, जिसमें उन्होंने बताया होगा आपको कि आ, ये जो चार पोर्ट हैं आपका, चार पांच पोर्ट हैं, दिल्ली, बेंगलोर, बॉम्बे, अहमदाबाद और एक पोर्ट जो है उसमें आपको अपना AD Code रजिस्टर कराना पड़ेगा। बट आप जो है सिर्फ दिल्ली से एक्सपोर्ट करते हैं, तो इन सारे पोर्ट में AD Code रजिस्टर कराने का क्या मतलब है, इसी चीज़ को इस वीडियो में डिस्कस करेंगे, इस चीज़ को इस वीडियो में डिबंक करने की कोशिश करेंगे। तो आप लोग अगर अमेजन एफबीए और किसी भी तरह का ई कॉमर्स एक्सपोर्ट करते हैं तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना, आपके सारे डाउट्स क्लियर कर दूंगा। AD Code क्या होता है, इन सारे पोर्ट में आपको AD Code रजिस्टर कराने की जरूरत है कि नहीं है। तो welcome back to the channel दोस्तों, मेरा नाम है दीपांकर और आप सभी देख रहे हैं मेरा चैनल Global Vyapar, जहां पे हम डिस्कस करते हैं International Trade के बारे में, इंपोर्ट एक्सपोर्ट के बारे में, कस्टम क्लियरेंस के बारे में, ऑक्शन के बारे में भी खूब बातें करते हैं हम लोग। और मैं तो एक आजकल ई कॉमर्स के ऊपर सीरीज़ भी लेके आने वाला हूँ, तो अगर आप लोगों ने वो वीडियो नहीं देखा है तो इस वीडियो में वीडियो को जाके देख लेना। इंट्रोडक्शन में मैंने आज इंक्लूड कर दिया इस चीज़ को। चलो आगे बढ़ते हैं। तो अभी रिसेंटली डी एच एल की तरफ से एक नोटिफिकेशन आया है, जितने लोग डी एच एल के थ्रू अपना एक्सपोर्ट करते हैं, जिसमें कि उन्होंने बताया है कि जो भी एक्सपोर्टर हैं, जो भी ई कॉमर्स एक्सपोर्टर हैं, जो इससे पहले जिन्होंने विदाउट AD Code भी एक्सपोर्ट किया था, उनको भी अब AD Code रजिस्टर कराना पड़ेगा। और एक पोर्ट पे नहीं, अराउंड एक दो तीन चार पाँच, पाँच पोर्ट की उन्होंने पाँच पोर्ट्स का उन्होंने लिस्ट दिया है कि इन पांचों पोर्ट पे आपका AD Code रजिस्टर कराना पड़ेगा अगर आप डी एच एल से शिपिंग करना चाहते हैं इन फ्यूचर। तो इसका क्या मतलब हुआ? सबसे पहले हम बात करते हैं कि सी एस बी फाइव क्या होता है। सी एस बी फाइव एक शिपिंग बिल का टाइप होता है। जब आप कोई भी एक्सपोर्ट करते हैं जिसकी वैल्यू अंडर फाइव लाख रुपीज़ होती है तो वो कुरियर में क्लियर होता है। उस कुरियर को सी एस बी फाइव यानी कुरियर शिपिंग बिल फाइव कहते हैं। उस शिपिंग बिल के अंडर में इस चीज़ को फाइल किया जाता है। अब इससे पहले क्या होता था, तो था इससे पहले अगर आप किसी भी तरह का एक्सपोर्ट कर रहे हैं और उसकी जो कमर्शियल वैल्यू है वो पच्चीस हज़ार रुपये से नीचे की है, तो आप लोग एक बार के लिए उसको ये कह के एक्सपोर्ट कर देते थे कि ये जो है ये मैं एज गिफ्ट भेज रहा हूँ या ये मेरा सैंपल है, तो इसमें कोई उतना ध्यान नहीं देता था और ये कहीं ना कहीं एक्सपोर्ट होता था एक दो बार के लिए। इनिशियल लेवल पे कई लोगों ने किया है, मेरे जानने वालों ने, ये बोल के कि ये जो है सैंपल के रूप में जा रहा है या मैं गिफ्ट भेज रहा हूँ। बट अगर अब से अब से अगर आप किसी भी तरह का कोई भी एक्सपोर्ट करते हैं, ई कॉमर्स एक्सपोर्ट करते हैं, सैंपल एक्सपोर्ट करते हैं, कुछ भी एक्सपोर्ट करते हैं, चाहे उसकी वैल्यू एक हज़ार रुपये हो, चाहे उसकी वैल्यू पाँच लाख रुपये हो, तो आपको अपना AD Code रजिस्टर कराना पड़ेगा डी एच एल के साथ इन सारे पोर्ट्स पे, क्योंकि डी एच एल ने इन सारे पोर्ट्स को मैंडेटरी कर रखा है इस टाइम पे रजिस्ट्रेशन कराने के लिए। ये एक ऑफिशियल नोटिफिकेशन है कस्टम्स की तरह, बट वो सिर्फ एक पोर्ट के लिए है, जिस भी पोर्ट से आप लोग एक्सपोर्ट करते हैं। डी एच एल ने इन पांचों पोर्ट के लिए बोला हुआ, वो क्यों बोला हुआ वो मैं आगे डिस्कस करूंगा। आप लोग इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना।
वीडियो को अभी से लाइक कर दो, मैं लाइक करना तो बोलना ही भूल गया, लाइक कर दो। चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो, क्योंकि इस चैनल पे मैं इस तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आपके लिए लाता रहता हूँ regarding to import export, e commerce export, drop shipping, ये सारी चीज़ें मैं इस वीडियो इस चैनल पे कवर करता हूँ। ये जो नोटिफिकेशन है ना, ये प्राइमरीली आपके ई कॉमर्स को कवर करने के लिए लाया गया है। अब इससे पहले क्या होता था कि जब भी आप ई कॉमर्स में एक्सपोर्ट करते थे तो ई कॉमर्स में क्या होता है कि इनिशियल लेवल पे कोई ट्रांजेक्शन, इंटरनेशनल ट्रांजेक्शन नहीं होती, कोई रेमिटेंस नहीं होता, क्योंकि अमेजॉन एफ बी ए में जब आप लोग एक्सपोर्ट करते हैं तो अमेजॉन एफ बी ए के वेयर हाउस में आप एक्सपोर्ट करते हैं और वहाँ से इनिशियली आपके पास कोई पैसा नहीं आता। जब वो आइटम आपका ओवरसीज़ में बिक जाता है तब वो पैसा आता है, जितनी मेरी नॉलेज है। बट अब क्या है कि अब आपको उस केस में भी आपका AD Code रजिस्टर कराना पड़ेगा। अगर आप कोई सैंपल भेजते हैं तो उस केस में भी आपको AD Code रजिस्टर कराना है। अब कुछ भी आप एक्सपोर्ट करते हैं आज की डेट में फ्रॉम DHL या फेडेक्स या कोई भी ऐसे बड़े बड़े कैरियर्स जो है, एरामेक्स हो गया आपका, TNT हो गया, तो आपको अपना D H L, sorry AD code register कराना पड़ेगा इनके साथ, जिस भी पोर्ट से आप एक्सपोर्ट कर रहे हैं उस पोर्ट पे। आ, मैं आप लोगों को इनके मेल की तरफ लेके चलता हूँ। ये मेल में जो कहना चाहता है, कई लोगों को मेल को लेके कन्फ्यूजन हो रही है कि मेल में एक्चुअल में ये कहना क्या चाहता है। मैं आपको सीधा मेल की तरफ लेके चलता हूँ और आप लोगों को मेल दिखाता हूँ। देखिए, ये मैंने इनका मेल खोल लिया, मेरे क्लाइंट ने मेरे को ये मेल भेजा था, मैंने मेल खोल लिया। अब इसमें उन्होंने बताया क्या है कि आपको please complete the following two one priorities. एक तो है आपका अपडेट करना है AD Code और बैंक अकाउंट नंबर, जो कि बहुत कॉमन है, ठीक है। और इन पांचों पोर्ट पे आपको इस टाइम पे रजिस्टर करना है, दिल्ली, बैंगलोर, बॉम्बे, एम डबल मुझे पता नहीं कौन सा होता है, अहमदाबाद। Uh, क्योंकि ये कहना ये चाह रहे हैं कि अब क्या होता था इससे पहले कि आप उस पोर्ट पे अपना रजिस्टर करते थे AD Code जिस भी पोर्ट से आप एक्सपोर्ट कर रहे हैं। फॉर एग्जांपल अगर आप दिल्ली के क्लाइंट हैं, दिल्ली, फरीदाबाद या आसपास के कहीं के, तो आपका जो एक्सपोर्ट होने वाला था वो दिल्ली से होने वाला था। तो इससे पहले आप लोग क्या करते थे, मेरे को कॉल करते थे और कहते थे कि भाई मेरे को दिल्ली से एक्सपोर्ट करना है या ऑनलाइन जो भी आप लोग करते थे, तो दिल्ली पोर्ट से लेकर के आप लोग ऑनलाइन इसको रजिस्टर कर लेते थे या ज़्यादातर मेरे के थ्रू ही कराते थे। तो हाँ जी, मैं भी करता हूँ, मैं भी यहाँ पे एक लाइसेंस सी एच हूँ। अगर आप लोगों को इन फ्यूचर AD Code रजिस्टर कराना है या किसी भी तरह की हेल्प चाहिए regarding import export, e commerce export, तो हम दिल्ली में लाइसेंस सी एच हैं, आप मेरे को कॉल कर सकते हैं। नीचे मैं डिस्क्रिप्शन में अपनी कॉन्टैक्ट डिटेल्स डाल दूँगा सीधा, तो आप कॉल कर सकते हैं मेरे को। तो इससे पहले क्या होता था कि दिल्ली में ही लोग वाग अपना AD Code रजिस्टर करा लेते थे और दिल्ली में यहीं से आपका एक्सपोर्ट होता था। अब इन लोगों ने क्या किया है कि इन लोगों ने इन पांचों पोर्ट को मैंडेटरी कर दिया है, दो दो चार एक पाँच, पांचों पोर्ट को मैंडेटरी कर दिया आपका AD Code रजिस्ट्रेशन के लिए। क्योंकि अब इनका क्या होगा कि ये अपने कन्वीनियंट के हिसाब से इन पांचों पोर्ट में से किसी भी पोर्ट से अपना क्लियरेंस कराएंगे। मतलब सपोज़ आपको अमेरिका भेजना है या यूके भेजना है, तो इनका जो कन्वीनियंट पोर्ट होगा फॉर क्लियरेंस, ये अपने हिसाब से इन्होंने रीजन डिवाइड किया हुआ है कि इस रीजन में जाएगा UK, USA, North American region में तो आपका दिल्ली से क्लियर होगा, यूरोप में जाएगा तो आपका बेंगलोर से क्लियर होगा, अफ्रीका जाएगा तो आपका इनके लिए अहमदाबाद से आपके लिए इनके लिए ईजी रहेगा। तो अपने ईज़ के लिए इन्होंने ये सारी चीज़ें, मतलब ये जो है इन पांचों पोर्ट को सिलेक्ट किया है, क्योंकि इन पांचों पोर्ट के थ्रू ये लोग वर्ल्ड को कवर करते हैं। बट आ, आप लोग अगर नहीं कराना चाहते हैं तो आप लोग बोल सकते हैं कि मेरा जो शिपमेंट है वो सिर्फ यहाँ पे जाता है, तो मैं सिर्फ दिल्ली में ही कराऊंगा, कि क्योंकि मेरे को अगर इन पांचों पोर्ट पे कराना है तो सारी फॉर्मेलिटी पूरी करनी पड़ेगी इन पांचों पोर्ट पे। या तो आप किसी मैनुअल वहाँ पे मेरी तरह किसी सी एच ओ को हायर करेंगे या ऑनलाइन अप्लाई करेंगे। ऑनलाइन अप्लाई में फिर वही है कि चीज़ें अटक जाती हैं, डॉक्यूमेंट्स की कमी आती है, कई बार रिजेक्ट हो जाता है। तो आप बोल सकते हैं एक बार के लिए, क्योंकि इन लोगों ने जो ये पांचों पोर्ट सेलेक्ट किया ये इन्होंने अपनी कन्वीनियंट के लिए किया है, आपकी कन्वीनियंस के लिए नहीं। तो ये आपका क्लियर हो गया कि इन्होंने ये पांचों पोर्ट क्यों सिलेक्ट किया है फॉर AD code रजिस्ट्रेशन। अब सेकंड पॉइंट ये कहता है कि आपको ईमेल भेजना है इनको आफ्टर AD code रजिस्ट्रेशन के बाद। देखिए ई कॉमर्स हेल्प डेस्क पे इनको भेजना है, ये ई कॉमर्स हेल्प डेस्क है, ई कॉमर्स के लिए बेसिकली इस चीज़ को किया गया। मैं आगे आपको लोगों को नोटिफिकेशन, जो ऑफिशियल कस्टम्स का नोटिफिकेशन है वो भी दिखाऊंगा, वो भी समझाने की कोशिश करूँगा कि वहाँ पे वो लोग एक्चुअली क्या कहना चाह रहे हैं। DHL अकाउंट मैनेजर को मेल करना है, उसमें आपको बताना है कि सी एस बी फाइव के अंडर आपने ये सारा रजिस्ट्रेशन वजिस्ट्रेशन कर लिया है। अब सेकंड में है कि आ, किस तरीके से आपको अपडेट करना है, वही AD code आपको अपडेट करना है, बैंक अकाउंट नंबर अपडेट करना है, इन सारे पोर्ट पे ई कॉमर्स पे आपको मेल करना है। स्टेप टू, हाँ इन्होंने एक नया, जब भी आप बुकिंग करेंगे अब से डी एच एल के थ्रू सी एस बी फाइव कोई भी कुरियर शिपमेंट, तो एक दो इन्होंने फील्ड वहाँ पे और ऐड किया है। इंडिकेट आपको करना पड़ेगा कि आप गवर्नमेंट एंटिटी या नॉन गवर्नमेंट एंटिटी है। और ये देखिए whether N F E I no foreign exchange involve, yes और नो। अब आपको इसमें ये भी कंफर्म करना पड़ेगा कि ये जो है इसमें कोई फॉरेन एक्सचेंज इन्वॉल्व है कि नहीं, यानी कोई इसके बदले में आपको रेमिटेंस आ रहा है कि नहीं। उस हिसाब से ये लोग सी एस बी फाइव या सी एस बी फोर सिलेक्ट करने वाले हैं। और बट AD code ये लोग फिर भी रजिस्टर करा रहे हैं, ये इन्होंने अपनी कन्वीनियंस के लिए किया है। AD code का जो इन पांचों पोर्ट का, इससे तो पता लग गया। मैं आप लोगों को जो ऑफिशियल इनका वो है, क्या कहते हैं, कस्टम्स का जो नोटिफिकेशन है जो कि अगले महीने से अप्लाई हो जाएगा, वो मैं दिखाता हूँ आपको। देखिए ये जो है ये है इनका कस्टम्स का ऑफिशियल नोटिफिकेशन, और इसमें जो आपको पढ़ने वाली बात ये है, देखिए ये ये है कि इसमें उन लोगों ने बताया है कि आईटी बेस्ड आरबीआई जो है, आरबीआई इससे पहले क्या करता था कि इनका जो कमर्शियल शिपमेंट है उनकी उनका डाटा आरबीआई के पास रेगुलर बेसिस पे जाता था आइस गेट के थ्रू, यानी कमर्शियल शिपमेंट जो भी था। आपसे क्या होगा कि ये देखिए, ICE gate transmit data respect to B and EDI system RBI on daily basis further respect to courier bill bill ये देखिए for further processing in I D P M S और E D P M S, but the data in respect of courier bill of entry and courier shipping bill is not being transmitted electronic to I R B I. The courier data needs to be transmit to I D P M on daily basis. अब से डेली बेसिस में जो कुरियर शिपिंग बिल है, तो आपसे जो है कुरियर शिपिंग बिल के डाटा भी ये लोग चाहते हैं कि रेगुलर बेसिस पे ट्रांसमिट हो आरबीआई को फॉर जो हमारा बाहर देश से पैसा आ रहा है उसको ट्रैक करने के लिए। अब इसमें होगा क्या, ICE gate transmit data in respect to shipping bill RBI on daily basis for further processing, ठीक है, but respect to courier bill ये नहीं होता था। RBI has desired that courier data should be shared with them in format and route as is being done for EDI data. अब ये कहना ये चाह रहे हैं कि इससे पहले जिस फॉर्मेट में और जिस रूट से कमर्शियल डाटा ट्रांसफ़र होता था आरबीआई तक, सेम फॉर्मेट वो चाहते हैं कि कुरियर बिल्स के लिए भी हो। तो अब से जो है इस जो इनकी ये लोग अब सिस्टम को अपडेट करेंगे और कुरियर बिल्स का जो डाटा इससे पहले ये लोग मंथली या वीकली जैसे भी ट्रांसमिट करते थे, अब वो सेम रूट में सेम डेली बेसिस पे आरबीआई को ट्रांसफ़र होगा। इसलिए उन्होंने मैंडेटरी कर दिया है कि आप किसी भी तरह का कोई भी एक्सपोर्ट कर रहे हैं ओवरसीज़ में और अगर आप कमर्शियल एंटिटी या कोई फॉरेन एक्सचेंज उसमें इन्वॉल्व है तो आपको AD Code रजिस्टर कराना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है अब से। अब इसमें दो क्वेश्चन अराइज होते हैं। अब इसमें पहला क्वेश्चन ये है कि भाई मैं तो कोई एंटिटी नहीं हूँ, मैं कोई कमर्शियल ट्रांजैक्शन नहीं कर रहा हूँ, मैं बस एक गिफ्ट भेज रहा हूँ ओवरसीज़ में, तो आप किस तरीके से भेजेंगे? ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है। सेकंड क्वेश्चन ये आएगा कि छोटा मोटा सैंपल भेज रहे हैं तो किस तरीके से अपन करेंगे। गिफ्ट वाला जो है ये मेरे को भी क्लियर नहीं है क्योंकि जो गिफ्ट है वो अपन हम और आप जैसे कॉमन लोग हैं वो किसी ओवरसीज़ में मामा चाचा ताऊ ताई को भेज रहे हैं गिफ्ट, तो हम तो कोई कंपनी है नहीं, हम AD Code कहाँ से लेंगे, क्योंकि AD Code लेने के लिए आपको एक करंट अकाउंट होना चाहिए बैंक में, जिस भी बैंक से आप लोग AD Code लेने वाले हैं। तो कॉमन बंदा कैसे एक्सपोर्ट करेगा, कोई गिफ्ट भेजना चाह रहा है, गिफ्ट जो है आप पच्चीस हज़ार रुपये तक का कोई भी भेज सकते हैं बाहर देश में, आ, उसके अगेंस्ट में कोई पेमेंट नहीं आनी चाहिए आपको ऑब्वियसली। तो ये आप ये कैसे करेंगे आप? ये होगा ऐसे कि अब आप आ, इंडिया पोस्ट के थ्रू करिए, क्योंकि आप इन लोगों से करने जाएंगे तो I guess ये लोग AD Code मांगेंगे ही इसको वैलिडेट करने के लिए कि ये जो है ये अपने इनका बाद में इनको दिक्कत ना आए, क्योंकि जब शिपिंग बिल फाइल होता है ना तो एक शिपिंग बिल के sorry courier shipping bill file होता है तो एक शिपिंग बिल के अंदर बहुत सारे लोगों का माल होता है एक साथ। तो ये लोग नहीं चाहेंगे कि इनके एक बंदे के लिए आपके लिए इनका पूरा का पूरा जो इतने लोगों का माल है वो रुक जाए, कहीं पे कोई दिक्कत आए क्लियरेंस में। तो मेरे को लगता है कि ये लोग कम्प्लीटली इसको मना कर देंगे या पता नहीं, मुझे नहीं पता कि क्या होने वाला है। बट आप इन दिस केस आप आ, अपने इंडिया पोस्ट को यूज़ कर सकते हैं, इंडिया पोस्ट के थ्रू आप अपना गिफ्ट वगैरह भेज सकते हैं। पच्चीस हज़ार रुपये तक की वैल्यू है तो आप इजीली भेज सकते हैं बाहर देश में। अब आपको अगर कोई भी सैंपल भेजना है जिसमें भी जिसमें कि आपको कोई ट्रांजेक्शन नहीं आने वाली, बाहर देश से कोई पैसा नहीं आना, इन दिस केस भी आपको AD Code रजिस्टर कराना पड़ेगा, क्योंकि आप एक कमर्शियल एंटिटी है। आप सैंपल भेज रहे हैं तो ऑब्वियसली कभी ना कभी बाहर <laughs> फ्यूचर में जाके कमर्शियल शिपमेंट भी भेजेंगे, एक बड़ी शिपमेंट भी भेजेंगे, तो आपको अब सैंपल भेजने के लिए भी आपको चाहे वो पच्चीस हज़ार रुपये से नीचे हो, पच्चीस हज़ार रुपये से ऊपर हो, पाँच लाख रुपये तक का हो, आपको AD Code रजिस्टर कराना पड़ेगा इन लोगों के साथ। अब बात आती है फाइनल वर्डिक्ट ये है कि आपको क्या इन पांचों पोर्टों पे रजिस्टर कराना पड़ेगा। ये तो आप लोगों को इनसे बात करनी पड़ेगी डीएचएल से, क्योंकि फेडेक्स की तरफ से मेरे पास फेडेक्स के लिए भी मैंने कई लोगों का AD Code रजिस्टर कराया था, और मैं जिन लोगों का AD Code रजिस्टर कराता हूँ वो मोस्टली आपके ई कॉमर्स एक्सपोर्ट 90% लोग जिन्होंने मेरे से AD Code रजिस्टर कराया था वो ई कॉमर्स एक्सपोर्ट वाले थे, बिल्कुल इनिशियल लेवल पे थे जिन्होंने स्टार्ट किया था। मैंने उनको गाइड भी किया था कि किस तरीके से फॉर्मेट वगैरह मैं शेयर कर ही देता हूँ अगर कोई मेरे से AD Code रजिस्टर कराता है, और साथ में बता ही देता हूँ कि अगर पहली शिपमेंट में आपको कोई भी प्रॉब्लम आती है तो मैं यहाँ खड़ा हूँ, मैं एयरपोर्ट पर आता हूँ, कोई दिक्कत नहीं आने वाली आपको। तो फेडेक्स की तरफ से मेरे पास कोई फेडेक्स के लिए मैंने जिनका AD code रजिस्टर कराया था, उनकी तरफ से कुछ मेरे पे अभी इनपुट आया नहीं है कि उन्होंने भी, फेडेक्स ने भी बोला है कि इन सारे पाँचों पोर्टों पे कराना है आपको रजिस्ट्रेशन। DHL की तरफ से जिन्होंने जिन DHL की तरफ से जो भी करते हैं, जिनके लिए मैंने कराया था, उन सब लोगों ने मेरे को भेजा। इवन DHL की तरफ से मेरे को कॉल आया था कि वेस्ट बंगाल के कई सारे आ, उनके क्लाइंट हैं जिनको आप दिल्ली में कराना है, तो दिल्ली का DHL का काम इस टाइम पे मैं ही कर रहा हूँ कई सारा। तो ठीक है, मैं DHL को मैं कुछ नहीं बोलना चाह रहा कि DHL अपने फ़ायदे के लिए करा रहा है या नहीं करा रहा। अब इन चार पांचों पोर्ट पे कराने वाली बात जो है, ये आपको तो DHL से ही बात करनी पड़ेगी कि DHL क्या कह रहा है कि इन बिना पांचों पोर्ट पे आपका सिर्फ दिल्ली से एक्सपोर्ट हो रहा है, तो क्यों आप इन पांचों पोर्ट पर रजिस्ट्रेशन कराएंगे, क्यों इतना मत्थामारी करेंगे, क्यों किसी को हायर करेंगे, क्यों एक्स्ट्रा पैसा देंगे, क्यों DSC खरीदेंगे। तो ये तो आपको DHL से बात करनी पड़ेगी पर्सनल लेवल पे। बाकी अगर आप चाहते हैं कि आपके बिहाफ पे मैं रजिस्ट्रेशन कर दूँ इन पांचों पोर्ट पे, तो वो भी हो सकता है। मैं दिल्ली में मैं मैनुअली करा दूंगा, इन पांचों पोर्ट पे मैं ऑनलाइन करा दूंगा। तो मेरे से अगर आप लोगों को इन पांचों पोर्ट पे AD Code रजिस्ट्रेशन कराना है तो नीचे मैं कॉन्टैक्ट डिटेल डाल दूंगा, वहाँ पे आप मेरे को कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। मैं आपको AD Code रजिस्ट्रेशन के साथ साथ जितनी भी पहली शिपमेंट में आपको जितनी कंप्लाइंस की रिक्वायरमेंट है, जितनी डॉक्यूमेंटेशन फॉर्मेट की रिक्वायरमेंट है, जितना सपोर्ट चाहिए, वो सारा सपोर्ट मेरे और मेरे टीम की तरफ से आपको रहेगा। तो सिर्फ AD Code ही नहीं, AD Code के साथ साथ ये सारी चीज़ें हम प्रोवाइड करते हैं, क्योंकि आपका पहला एक्सपोर्ट है, आप भी हमारे जैसे कॉमन बंदे हैं जो एक्सपोर्ट करने की कोशिश कर रहे हैं, हमारे देश के डेवलपमेंट में काम आने की कोशिश कर रहे हैं, तो आपका पूरा सब, मेरा पूरा सपोर्ट है आपको। और हाँ, एक चीज़ और मैं अनाउंस कर देता हूँ कि ई कॉमर्स के ऊपर एक मैं पूरा सीरीज़ लेके आने वाला हूँ, जिसमें कि आपको मैं ये बताने वाला हूँ कि किस तरीके से ई कॉमर्स इंपोर्ट या एक्सपोर्ट के लिए प्रॉफिटेबल प्रोडक्ट को सिलेक्ट कर रहे हैं, जिसके लिए मैंने एक यूरोपियन कंपनी के साथ कोलैबोरेशन भी किया है। उसके ऊपर मैं एक वीडियो बहुत जल्दी लाने वाला हूँ। पहला वीडियो मैं ऑलरेडी ला चुका हूँ, जिसमें मैंने ये अनाउंसमेंट किया है कि मैं पूरी की पूरी सीरीज लाने वाला हूँ, किस तरीके से आप ई कॉमर्स इंपोर्ट एक्सपोर्ट कर सकते हैं, किस तरह से आपका आप, आप अपना e-commerce business शुरू कर सकते हैं, ई कॉमर्स इंपोर्ट एक्सपोर्ट का बिजनेस शुरू कर सकते हैं, लोकल ई कॉमर्स का चाहे इंटरनेशनल ई कॉमर्स का। तो इस वीडियो को नहीं देखा तो मैं आई कार्ड में डाल दूंगा, नीचे डिस्क्रिप्शन में भी डाल दूंगा, वहाँ से जाके आप उस वीडियो को देख सकते हैं। अगर आप वीडियो में अब तक बने हुए हैं तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए। इस चैनल पर मैं इस तरह के अपडेट्स और regarding to custom clearance import export business में लाता रहता हूँ। तो आई होप कि इस वीडियो में मैंने आप लोगों को क्लियर कर दिया है कि DHL क्यों रजिस्ट्रेशन करा रहा है और क्यों AD Code अब मैंडेटरी हो गया है। आ, तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you so much video को लास्ट तक देखने के लिए। और कोई कोई भी क्वेरी है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं कोशिश करूंगा सबके आंसर देने की। Thank you so much, मिलते हैं अगले वीडियो में। चैनल सब्सक्राइब करके जाना है, इतने दूर आए हो तो। Thank you.